Hey guys, welcome back to my channel on Amrit Creations and here I am Amrit. Friends, video start करने से पहले, प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए और बेल आइकोन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिए नहीं तो आपको मेरे न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन नहीं मिलेगा. तो आज का important topic यह है skin care के बारे में, कि हमें अपने skincare का schedule जो है वो कैसे manage करना चाहिए, कैसे हम अपना skin का proper दिहान रख सकते हैं, तो जो चीज़े daily करने वाली हैं, वो यही है कि morning evening आपको अपना daily face wash करना चाहिए, face को cleansing करना चाहिए, और secondly आपको face clean करने के बाद हमेशा toner और in summer specially, जो face washes है, वो आपकी morning और night की skin को proper से, अच्छे से clean कर देते हैं, और जो आप toning apply करते हूं, और open pores को tight करते हैं, आपकी skin को improve करते हैं, उनकी last city, उनको glow बनाते हैं, और third हमारी चीज़ा जाती है, moisturizing, skin को moisturize करना बहुत ज़्यादा है नहीं, तो dry होना start हो जाएगा, और skin rashes और skin की काफी problem स्टार्ट हो जाएगी, और fourth point हमारा है sun block, sun block के लिए तो मैंने अलग से एक video भी बनाया हुआ है, छोटी सी आपको एक बता देती हूं, जो sun blocks हैं, हमें sun की जो गंदे वाली radiations हैं, ultraviolet A और V, उनसे हमें protect करते हैं, हमेशा sun block जो भी है, उसको 40 है, 50 प exfoliation, मतलब skin scrubbing, अब बात कर लेते हैं, skin scrubbing की, तो skin scrubbing जो करते हैं, उसको हम कैसे choose करते हैं, जितनी भी हमारी skin types होती है, normal, combo, oily, dry, वो granules वाला हमेशा scrubber use, choose करें, use और choose दोनों करें, जो granules में दानेदार वाले scrub होते हैं, वो अच्छे से हमारी dead skin cells को remove कर देते हैं, लेकिन ज face pay rashes है, face pay dark acne है, जितनी भी problems होती है, उनको हमेशा non granules वाला gel based बाला ही, सिर्फ यूज करना चाहिए, skin scrub product, वो walnut वगारा नहीं उसकरते हैं, जो aloe vera gel basis होते हैं, सिर्फ वही उनको choose करना चाहिए, skin exploit करना चाहिए, once in a week तो must है, bath salts, body salts, जो भी हम body scrub भी उतना ही जरूरी है, तो coffee का एक mama जर्थ का आता है, बहुत अच्छा है, आप उसको try करें, use करें, बहुत benefits हैं उसके, और third चीजा आ जाती है, face pack, once week in face pack आपको लगाना चाहिए, वो चाहिए आप DIY का बेसन का लगा रहे हो, मलतानी मिट्टी का लगा रहे हो, या कोई glowing pack लगा रहे हो, या फिर sheet mask लगा रहे हो, जिससे आपको nutrients मिलते हैं, glowing skin मिलती है, आपकी skin काफी cure होनी, start हो जाती है, अब आ जाती है, बारी मन्त की, मन्त में हमें क्या क्या करना चाहिए, मन्त में हमें professionally एक facial लेना चाहिए, जिसमें cleansing, scrubbing, toning, massage, pack, सब कुछ आ जाता है, और जितनी भी हमें अच्छे सब्सक्राइब करना चाहिए, जो भी हम अपने skin पर apply करवा रहे हैं, किसी भी professional का हम फेशल ले रहे हैं, तो अगर हम किसी local parlor में visit कर रहे हैं, तो please इन बातों का ध्यान रखी, वो sponge बड़े गंदे होते हैं, वो towel बड़े गंदे होते हैं, अगर तो आप पैसे invest कर रहे हो, किसी अर्बन क्लाब में कर रहे हो, जा प्रोफेशनल वाले तो में उनकी बात बिल्कुल भी निकले हैं, जो लोकल एरियास में, रूलर ए अर्बन एरियास में, लोकल लोगों ने घर पे खोले हुटते हैं, वो towel बड़े यूज़ करते हैं, तो उनके लिए हमें हमेशा बहुत कम होगी और आपको अच्छे रिजर्ट मिलेंगे, हाइजनिक फेशन मिल जाएगा, तो अगर तो आप अर्बन क्लाब चूज़ कर रहे हैं, तो वो बैस्ट है क्योंकि वो हार चीज़ डिस्पोजबल यूज़ करते हैं, अगर उनोंने अपके स्कें क्लीन की हैं, ए इन चीज़ों का वहां पर जरूर ध्यान रखें, तो गाइज, यह वीडियो आपके लिए बहुत यूसफुल रहा होगा, इन चीज़ों को ध्यान में रखें, और जरूर इन चीज़ों को अपनी लाइफ में करें, और देखें कि इसका रिजल्ट के हैं, अगर आप इन ची थम्स अप जरूर दे दीजिएगा, और अपने फ्रेंड्स और रेलाटीव के साथ इस वीडियो को शेयर करें, स्विर से बोल जियों, अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो प्लीज सब्सक्राइब मैं चैनल, और बेल आइकोन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिए, thank you so much guys, stay care